मैं हूँ चुत्रात्रपाथी बड़ी और दुखत खबर के साथ इस बुलिटिन की शुरुबात हम करने जा रहे हैं बिहार से ये खबर है जहां पर तूटा है कुद्रत का क्या है बिहार के 23 जिलों में आंधी, बारिश और बिजले गिरने से 83 लोगों के मौत हो गई है बिहार के गोपाल गंज में सबसे जादा 13 लोगों ने गम तोड़ा है, मधुबनी में 8 और सिवान में 6 लोगों की बिजले गिरने से जान गई है सर्फ बिहार ही नहीं, उत्तरप्रदेश में भी बारिश और बिजले गिरने से 9 लोगों की जान चली गई है बिहार के कई जिलों में गुरवार को बारिश आफ़त बनकर बरसी है तेज बारिश और हवा के साथ आकाशिय बिजली का कहर जिसके कारण 83 लोगों की जिंदगी चली गई है आकाशिय बिजली के चपेट में आने से कई लोग गंभी रूप से जखमी भी है अलग-अलग हिस्सों के हम तस्वीरे आपको दिखा रहे हैं परिवारवालों के उपर इस वक्या गुजर रही होगी जिन्होंने अपनों को खोया है इस बात को आप आसानी से समझ सकते हैं उत्तर बिहार से है कई जिलों में अभी भी लगातार बारिश हो रही है आपको बताते चले मौसम विभाग में पहले ही गुरुवार और शुक्रुवार को मुस्ताधार बारिश का अलर्ट जारी किया था लेकिन इन सब के बीच आकाशिय बिजली गिरने के कारण 83 लोगों ने दम तोड़ दिया है वहीं यूपी के देवरिया और बारा बंकी में भी नौ लोगों की जान जाने के खबर सामने आई है ये तस्वीरे हम आपको दिखा रहे हैं बिहार की अफरातफरी का आलम बहाँ पर और जो पार्थिप शरीर है यकीनद बेहत गुखत अपने आप में बिहार की लोगों के लिए आपको बताती चलें अररिया के शनगंज जिले को बकादा मौसम भाग की ओर से रेड जोन में और पूरवी चमपारण पश्मी चमपारण गोपाल गंज सिवान, सारण, मधुबनी ये तमाम वो जिले हैं जिनको और इन जोन में रखा गया था जिस तरह की परज़ती आप कुदरत के कहर को देखते वे बन रही थी और लगातार बारिश उसके बाद आकाशी बिजली गिरने से 83 लोगों की जान चली गई है भागलपुर, मुजफरपुर, समस्तिपुर और बारबंकी की ये तस्वीरे हम आपको दिखा रहे हैं इन तस्वीरों के जरिये ही आप अंदाजा लगा सकते हैं कि इस वक्त नसर बिहार में 83 लोगों की जान गई है यूपी में 9 लोगों की मौत हो गई है इस आकाशी बिजली की गिरने से गोपाल गंज 13 लोगों की गोपाल गंज में जान चली गई बिहार के जबके भागलपुर, मुजफरपुर, समस्तिपुर के तस्वीरे भी आपके सामने है नवादा में और मधुमर्नी में 8-8 लोगों की जान चली गई है कई लोगों के बुरी तरह से जुलसने की भी खबर सामने आई है यहाँ पर पूरा आंक्रा जो अपने आप में बेहत दुख़द है आप में बहुत बेहत दुख़द परिवार के ओपर इस वक्त दुखों का पहार तूट पड़ा है जैसी की तस्वीरे हमारे दर्शक देख रहे हैं 83 लोगों की जान चली गई इस आपदा की कारण आकाशे बिजली के कारण बिहार के अलग-अलग हिस्सों में बिल्कुल तरहा दुख़द खबर है बिहार चीनि आप देखें हैं तुखिण भिजली गिरने से लोगों खेतों में कामग पर रहते हैं अपमे घरों में ते और उस दॉरां इस तरह से अचानक से बिजली गिरने कि इस तरीके का मंजर देखने को मिलेगा जैसे जैसे दिन बीटा गया और मृत को की संख्या बढ़ती गई तो यह हम कह सकते कि अनपीस जीन है बिहार के उसमें टेइस जीनों में यह बिपत्ती घिरी है आफशत गीरी आखासी बिजली की वज़े से और जिसकी वज़े से इसने लोग की मौत हो गई यह हम यह बता दे कि करोना जो तूसले तीन महीने से करोना का जो चल रहा है उसमें अभी तक 25 लोग की म कर था दिवाज को नहीं विवैंच नहीं करती हैं कि अगला दो तीन बिल का समय है वह काफी है भारी के लिए खास्वा पर उस्तर वीहार के लिए यह जिनों में जारी किया गया है मुसलाधार बारी सुनिए और ये जून का महीना ही चल रहा है जून के महीने में इस तरह का मंजर कभी देखने को नहीं मिलता था जो इस बार देखने को मिल रहा है हम अभी मौझूद है आपता विवाज का जो ये कंट्रोल रूम है और इसमें आकासिय बिजली के लिए जो सिर्फ पचीस मिलत तक सिर्फ पहल है आपका इस पूरी जानकारी के लिए शुक्रिया आगे भी जानकारी आप से हम लेते रहेंगे आपको बता दें कि बिहार में कुद्रत की मार हर साल पढ़ती है कभी बाड़ और बारिश सब कुछ तबाह कर ले जाती है तो वहीं भी बहाँ पर खराब रह सकती है ऐसे में लोग बहुत जादा ध्यान रखें जैसे और जानकारी इस खबर से जुड़ी भी मिलेगी आप तक कहुछाएंगे आगे बढ़ते वे बात अब चीन की कर लेते हैं चीन LAC सीमा पर आधम का है